हॉस्पिटल सेक्टर भिलाई में आगजनी की घटना में पीड़ित परिवारों का सर्वे किया गया था, जिसमें 25 परिवार निवासरत पाए गए थे, जिन्हें संयुक्त निरीक्षण के दौरान मुआवजा राशि देने के निर्देश दिए गए थे। इसी के तहत प्रत्येक परिवार को दस हजार पाँच सौ रुपए की राशि प्रदान की गई।
हॉस्पिटल सेक्टर में आगजनी की घटना होने के बाद से इस प्रशासन ने हर संभव मदद प्रभावित परिवारों के लिए किया है। विधायक देवेंद्र यादव, महापौर नीरज पाल, कलेक्टर पुष्पेंद्र मीणा एवं निगम आयुक्त रोहित व्यास, एमआईसी मेंबर सिजू एंथोनी, स्थानीय पार्षद कोमल टंडन ने प्रभावित परिवार के मदद के लिए स्पॉट पर जाकर निरीक्षण किया। आगजनी के बाद से ही पीड़ित परिवारों को राहत देने का कार्य किया गया। नजदीकी स्कूलों में परिवारों को ठहराकर उनकी मदद की गई। भोजन व्यवस्था सहित जरूरी सामग्रियों के इंतजाम भी किए गए। इसके अलावा प्रधानमंत्री आवास योजना में आवास दिलाने के लिए भी कैंप का आयोजन किया गया। पीड़ित परिवारों का सर्वे भी किया गया था। सर्वे उपरांत 25 परिवार निवासरत पाए गए थे, जिन्हें संयुक्त निरीक्षण के दौरान मुआवजा राशि देने के निर्देश दिए गए थे। इसी के तहत प्रत्येक परिवार को दस हजार पाँच सौ रुपये की राशि प्रदान की गई। प्रदान की गई राशि आपदा प्रबंधन के तहत दी गई।
देखिए प्रति जो फैमिली है उसको मुआवजा जो है राजस्व एवं आपदा प्रबंधन के तहत माननीय कलेक्टर महोदय, माननीय महापौर महोदय, माननीय आयुक्त महोदय के निर्देश पर और माननीय विधायक महोदय के निर्देश पर जो है वो राशि दी गई है। और दस हज़ार पाँच सौ की जो राशि है वो मुआवजा की राशि प्रति फैमिली को जैसे जो 25 फैमिली थे जो सर्वे के दौरान प्राप्त हुए थे उनको दे दी। देखिए, तमाम चीज़ों की व्यवस्था प्रारंभिक तौर पे ही की गई थी। सबसे ज़रूरी था कि जो घर उजड़ गया था उसमें जो है स्कूल में ठहराने की व्यवस्था उनके लिए की गई और उसके बाद में भोजन के इंतजाम किए गए, कपड़े हो गए, जो उनकी दैनिक ज़रूरतों की चीज़ें जो जल गई थी उनको मुहैया कराने का काम जो है वो किए गए था।
मुआवजा राशि देने के दौरान जोन आयुक्त खीरोद्र भोई तथा अतिरिक्त तहसीलदार क्षमा यदु भी मौजूद रहीं। मुआवजा राशि प्राप्त कर पीड़ितों ने राहत की सांस ली है और उन्होंने इसके लिए विधायक, महापौर, जनप्रतिनिधि तथा प्रशासन को धन्यवाद भी ज्ञापित किया है। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट।